Hello hi guys, welcome to Vinayak Believers classes. So students, videos आपको मिल रहे हैं, आई होप आप सबको अच्छे लग रहे होंगे, देख भी रहे होंगे और आपको उनसे फ़ायदा भी मिल रहा होगा। सो, आज हम बात करेंगे, एक छोटा सा टॉपिक लेकर आई हूँ जिसमें से क्वेश्चंस मैच में आ जाता है और जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए, ठीक है। आ, जो कि है आपके vegetables में pigments की बात, vegetables में किस वजह से बिटरनेस होती है, ठीक है। तो आज हम उसकी बात करेंगे। नॉट ओनली vegetables ही, आपके इसके अंदर जो, जो भी food प्रोडक्ट है, किस में कड़वाहट किस वजह से होती है और pigments कौन से होते हैं, ठीक है, किस पिगमेंट के कारण उसका कौन सा कलर होता है, ठीक है। तो आज हम उसकी बात करेंगे। अच्छे से देखिएगा, मैच में ये क्वेश्चन पेपर में नॉर्मली आता ही है, ठीक है। तो ये सभी Home science के स्टूडेंट्स के लिए उतना ही इम्पोर्टेंट है, चाहे वो किसी भी exam के प्रिपरेशन कर रहे हैं। एंड आई होप आप लोगों को Vedioes अच्छे लग रहे होंगे। सभी Vedioes इंपॉर्टेंट है, देखिएगा और एक दो बार देखेंगे आपको वैसे ही वो याद हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, और वीडियो अच्छा लगे सो लाइक Share Subscribe करना नहीं भूलिएगा हमेशा की तरह। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का एक शॉर्ट टॉपिक। चलिए फर्स्ट देखते हैं हम इसके अंदर आ, बादाम जो है, बादाम में कड़वाहट किस वजह से होती है, तो वो होती है एमाइलेडिन की वजह से। ये नाम आप ध्यान रखिएगा। बादाम के अंदर कड़वाहट किस वजह से होती है, एमाइलेडिन की वजह से। दो तीन बार आप एक ही वर्ड को जब बार बार पढ़ेंगे सुनेंगे तो आपको याद हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। गाजर के अंदर जो नारंगी रंग होता है वो किस वजह से होता है, वो होता है आपके कैरोटीन की वजह से, ठीक है। जो गाजर के अंदर नारंगी रंग कैरोटीन की वजह से होता है। सेब के अंदर पाया जाने वाला रेड कलर, ठीक है, तो वो किसकी वजह से होता है, वो होता है एंथोसाइनिन की वजह से। सेब का लाल रंग एंथोसाइनिन की वजह से, ठीक है। तो ये चलते हैं आगे, नेक्स्ट देखते हैं इसके अंदर क्या आ रहा है। प्याज में लाल रंग, अनियन के अंदर जो रेड कलर होता है वो होता है एंथोसाइनिन की वजह से। तो आप इस तरह से देखिए याद कर सकते हैं, सेब का लाल रंग, प्याज का लाल रंग दोनों ही एंथोसाइनिन की वजह से होते हैं। प्याज में जो येलो कलर होता है, आपने देखा होगा कुछ एक अनियंस ऐसे होते हैं जिनमें येलो कलर होता है, आ, कुछ एक उनके लेयर्स में, तो वो होता है आपके क्वेरसिटिन के कारण, ठीक है। किस वजह से होता है, क्वेरसिटिन के कारण, ये आप ध्यान रखिएगा। प्याज में लाल रंग एंथोसाइनिन के कारण, प्याज में पीला रंग जो होता है क्वेरसिटिन के कारण, ठीक है।
नेक्स्ट चलते हैं मिर्च। मिर्च की बात करते हैं हम, ठीक है। तो जो आपकी मिर्च है उसका लाल रंग जो होता है वो कैप्सेसिन के कारण होता है, ठीक है। मिर्च के अंदर पाया जाने वाला रेड कलर जो होता है, लाल मिर्च की बात हो रही है तो वो होता है आपके कैप्सेसिन की वजह से। और मिर्च का जो तीखापन होता है, जो मिर्च आपको बहुत ज़्यादा तीखापन फील करवाती है, वो होता है कैप्सेथिन की वजह से, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा, मिर्च का तीखापन कैप्सेथिन और आपके मिर्च का लाल रंग कैप्सेसिन की वजह से, ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चलते हैं खीरा, ठीक है, कुकुम्बर की बात हो रही है तो खीरे का कड़वापन जो होता है, बिटरनेस जो होता है कुकुम्बर में, वो होता है कुकर बिटेसिन के नाम से। तो ये देखिए आपको याद रहेगा, बिटरनेस बिटेसिन और कुकर, खीरे का कड़वापन कुकर बिटेसिन की वजह से होता है, ये आप ध्यान रखिएगा। और करेले का कड़वापन, करेले के अंदर जो कड़वापन पाया जाता है वो होता है मेमोर्डिकोसाइट की वजह से, ठीक है, वो होता है मेमोर्डिकोसाइट की वजह से। तो ये आप ध्यान रखिएगा, करेले के अंदर जो कड़वापन होता है वो मेमोर्डिकोसाइट की वजह से, खीरे में कड़वापन होता है कुकर बिटेसिन की वजह से, मिर्च का तीखापन होता है कैप्सेथिन की वजह से और मिर्च का लाल रंग होता है कैप्सेसिन की वजह से, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं हम इसके अंदर पपीते का पीला रंग। पपीते के अंदर जो येलो कलर होता है, ठीक है, पपाया की बात हो रही है, पपाया का जो येलो कलर होता है वो होता है कैरिका जेंथिन की वजह से, ठीक है। पपीते के अंदर पाया जाने वाला पीला रंग कैरिका जेंथिन की वजह से होता है। और आंवले के अंदर जो एक कसैलापन पाया जाता है वो होता है टेनिन की वजह से, ठीक है। जब आंवला कई आंवले के अंदर जो एक, जब भी हम आंवला खाते हैं, कच्चा आंवला कभी आप उसको खाकर देखिएगा, उसके अंदर एक अजीब सा टेस्ट होता है, कसैला टेस्ट होता है, जो जीभ पर आपके टंग पर लगते ही अजीब सा हमें फील करवाता है, वो होता है टेनिन की वजह से, ठीक है। आंवले के अंदर पाया जाने वाला कसैलापन टेनिन की वजह से, पपीते का पीला रंग कैरिका जेंथिन की वजह से। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं इसमें। ओके, नेक्स्ट आ रहा है आपके टमाटर का लाल रंग। टमाटर का लाल रंग किसकी वजह से है? लाइकोपीन की वजह से, ठीक है। आ, जो टमाटो के अंदर रेड कलर है वो लाइकोपीन की वजह से। और जो आपके मूली है, रेडिश जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, मूली के अंदर पाया जाने वाला जो तीखापन है, ठीक है, वो होता है आइसोसाइनेट की वजह से। ये आप ध्यान रखिएगा किस वजह से, मूली का तीखापन आइसोसाइनेट की वजह से। आलू के अंदर हरा रंग, कुछ पोटैटोज आपने देखे होंगे, ठीक है, वो आ, ग्रीन कलर के होते हैं, ठीक है। कुछ पोटैटोज के अंदर कलर जो आ जाता है वो ग्रीन आ जाता है, तो वो किस वजह से होता है उनका ग्रीन कलर? वो सोलेन नाम का जो पिगमेंट उसके अंदर होता है उस वजह से होता है। किस वजह से? सोलेन नाम के पिगमेंट की वजह से आलू का हरा रंग होता है। और दूध का सफ़ेद रंग, ठीक है, वो होता है कैसीन की वजह से। दूध के अंदर पाया जाने वाला सफ़ेद रंग जो होता है वो कैसीन की वजह से होता है, ठीक है।
जो कि दूध की मुख्य प्रोटीन भी है। आप लोगों को ये चीज़ पता होगी बहुत अच्छे से। दूध का सफ़ेद रंग कैसीन की वजह से, और कैसीन क्या है, मिल्क की जो है मुख्य प्रोटीन जो है उसको बोला जाता है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, इस चीज़ को भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। हल्दी का पीला रंग, हल्दी के अंदर पाया जाने वाला येलो कलर वो होता है करक्यूमिन की वजह से। कहीं पर आपको कुरकुमिन लिखा मिलेगा, कहीं पर आपको इस तरह से करक्यूमिन, ठीक है, इस तरह से लिखा हुआ मिलेगा, तो बात एक ही है, ठीक है। तो ये करक्यूमिन की वजह से होता है हल्दी का रेड, सॉरी येलो कलर, ठीक है, हल्दी में जो येलो कलर पाया जाता है वो करक्यूमिन की वजह से होता है। तिलहनों के तेल में येलो कलर, जो आपके तिलहन होते हैं, ठीक है, उनका उनका से जो ऑयल निकाला जाता है उनका येलो कलर होता है, वो होता है आपके कैरेटिनाइज्ड की वजह से, ठीक है। वो किसकी वजह से होता है, कैरेटिनाइज्ड की वजह से, ये आप ध्यान रखिएगा। तिलहनों में पाया जाने वाला पीला रंग, तिलहनों के तेल में पाया जाने वाला पीला रंग कैरेटिनाइज्ड की वजह से होता है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, बादाम में जो आपके कड़वाहट आ जाती है वो किस वजह से आ जाती है, एमाइलेडिन की वजह से, ये हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। गाजर का नारंगी रंग जो होता है वो कैरोटीन की वजह से होता है। सेब का लाल रंग होता है एंथोसाइनिन की वजह से होता है। ये देखिए ये वही चीज आ रही है, <clears throat> ठीक है, हाँ जी, ये वही चीज आ रही है फिर से। चलिए हम देखते हैं इसके अंदर फिर से एक शॉर्ट रिवाइज कर लेते हैं। चलिए ओके, चलिए जल्दी से। बादाम में कड़वाहट एमाइलिडिन की वजह से, गाजर का नारंगी रंग कैरोटीन की वजह से, सेब का लाल रंग एंथोसाइनिन की वजह से, प्याज का लाल रंग एंथोसाइनिन की वजह से, प्याज का पीला रंग क्वेरसिटिन की वजह से, ठीक है। मिर्च का लाल रंग, मिर्च का लाल रंग होता है कैप्सिसिन की वजह से, मिर्च का तीखापन होता है कैप्सिथीन की वजह से, खीरे का कड़वापन कुकरबिटेसिन, करेले का कड़वापन मेमोडी को साइट की वजह से आपके। उसके अलावा पपीते का पीला रंग कैरिका जेंथिन की वजह से, आंवले का कसैलापन टेनिन की वजह से। ये मैं आपको रिवाइज इसलिए करवा रही हूँ ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए, सुनते ही याद हो जाए, ठीक है। टमाटर का लाल रंग होता है लाइकोपीन की वजह से, मूली का तीखापन आइसोसाइनेट की वजह से, आलू का हरा रंग सोलेन की वजह से, दूध का सफेद रंग केसीन की वजह से, हल्दी का पीला रंग करक्यूमिन की वजह से, ठीक है। और तिलहनों में के तेल में जो आपके पीला रंग होता है वो होता है कैरेटिनाइज्ड की वजह से, ठीक है। तो ये था हमारा आज का जो है, यहाँ पर हमारा वीडियो ख़त्म होता है। आज का हमारा टॉपिक था जो कि pigments है, vegetables के अंदर जो पाए जाने वाले pigments की वजह से क्या होता है, कौन से pigments होते हैं, ये पेपर में क्वेश्चन आता है, मैच के लिए भी आ सकता है, तो हमें ये पता होना चाहिए।
आई होप स्टूडेंट आप लोगों को वीडियो अच्छा लगेगा, आपके लिए बहुत काम का वीडियो है, हेल्पफुल भी होगा आपके लिए। और जितना ज़्यादा हो सके अपनी प्रैक्टिस कीजिए, बने रहिए मेरे साथ, पढ़ते रहिए। टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग, आप वहाँ पर आपको अपडेट मिलता रहेगा और जो भी मेरे पास पीडीएफ हैं नोट्स के वो आपको मिलते रहेंगे time to time. And video ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए और कमेंट में कोई भी क्यूरी हो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा ताकि मैं आपकी क्यूरी को सॉल्व करूं और आप लोगों के जो भी क्वेश्चंस हैं उनको मैं आपको सेटिस्फाइड करूं अपने रिप्लाई से। और वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेशन देता है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं, किस टाइप के वीडियोस आप चाहते हैं, किसी तरह का कुछ चेंजेस चाहते हैं तो डेफिनेटली आपके लिए वो किया जाएगा। So thank you so much, बने रहिए, पढ़ते रहिए।